Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Dr. KAPIL DHAWAN। तो HPSC Haryana Public Service Commission ने पीजीटी लेक्चरर की वैकेंसी जारी कर दी है। इसका ऑफिशियल Notification Released हो चुका है, जो कि तीन हज़ार उनहत्तर पोस्ट पर है, जो एक बड़ी बम्पर भर्ती है। इसके बारे में हम जानेंगे कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, इसमें कितने क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, कितने पेपर लगेंगे, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, साथ में इसमें सब्जेक्टिव पेपर होगा। अब इसमें किस सब्जेक्ट की कितनी कितनी पोस्ट है इसके बारे में हम जानेंगे और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है उसको भी अपन देखेंगे और इसके लिए अपन ऑनलाइन कब से अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में अपन जानेंगे। तो आइए मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ कंप्लीटली। तो ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आप देख रहे हो, जो कि आज जारी हुआ है तेईस सात तेईस जुलाई दो हज़ार चौबीस को, ठीक है। इसमें हम अगर देखें तो इसमें देखो, एक तो सबसे अच्छी बात है कि केमिस्ट्री की जो वैकेंसी आई है दोस्तों वो बहुत भरमा रही है, ठीक है। वो दो सौ पचपन वैकेंसी है। यहाँ देखो आप, ये केमिस्ट्री जो सब्जेक्ट है इसकी वैकेंसी देखना आप टू फिफ्टी फाइव है, जिसमें जनरल की वन फोर्टी है, एस सी की फिफ्टी वन है और B C V C A B इनकी ट्वेंटी सिक्स एंड थर्टीन है, ई डब्ल्यू एस की ट्वेंटी फाइव है। तो दोस्तों यहाँ पर ये भरमार वैकेंसी आई हुई है, दो सौ पचपन वैकेंसी है, जनरल की वन फोर्टी है। तो अपन जो राजस्थान वाले हैं आरपीएससी की जिन्होंने प्रिपरेशन की है, तो वो अगर स्कूल लेक्चर की प्रिपरेशन करेंगे तो वो पीजीटी लेक्चर की भी यहाँ पर इसके लिए अप्लाई करना, ठीक है। पच्चीस तारीख से इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो ईजिली। बाकी सब्जेक्ट की देखें तो बायोलॉजी की भी दो सौ तैंतीस वैकेंसी है, कॉमर्स सब्जेक्ट में वन सिक्सटी फोर है, इकोनॉमिक्स में वन ट्वेंटी नाइन है, ठीक है, इंग्लिश सब्जेक्ट में वन सेवेंटी फोर है। तो देखिए आप दोस्तों इसमें हर सब्जेक्ट की अच्छी खासी वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। और जिसमें ये मैथ्स की देखें तो चार सौ चौदह वैकेंसी है ये, तो इसकी तो काफ़ी अच्छा एक बिग नंबर है ये, अच्छा डिजिट है ये, ठीक है। जो टोटल वैकेंसी जो है इसमें थ्री जीरो सिक्स नाइन मतलब तीन हज़ार उनहत्तर वैकेंसी है। और अप्लाई की बात करें तो आप इसके लिए कब से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, तो देखो ये रहा डेट ऑफ पब्लिकेशन। तो ये मतलब जो नोटिफिकेशन है जारी कब हुआ है, तेईस जुलाई को। पच्चीस जुलाई से से आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और जो क्लोजिंग डेट है, मतलब इसकी जो लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने की, वो है चौदह अगस्त, ठीक है। तो आपके पास एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पर इक्कीस दिन का इन्होंने समय दिया हुआ है, तो यहाँ पर आप इसके लिए अप्लाई करना। एग्जाम पैटर्न की अगर अपन बात करते हैं तो देखो इसमें सारी चीज़ें दी हुई है। मैं एग्जाम पैटर्न के लिए अलग से वीडियो प्रॉपर लेके आऊँगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर स्क्रीनिंग टेस्ट भी होता है, साथ वो एमसीक्यू होता है, एमसीक्यू बेस्ड। इसके अलावा जो यहाँ पर सब्जेक्ट का टेस्ट होता है वो रिटर्न होता है। दोस्तों अपन आरपीएससी के जो कैंडिडेट्स हैं राजस्थान के, उनको आदत हुई है कि वो एमसीक्यू बेस्ड चीज़ों को सॉल्व करते हैं, चाहे आरपीएससी स्कूल लेक्चरर हो, चाहे आरपीएससी Assistant Professor हो। लेकिन यहाँ पर पीजीटी जो पीजीटी केमिस्ट्री की जो वैकेंसी आई है, ठीक है, पीजीटी लेक्चरर की, इसमें यहाँ पर सब्जेक्ट का टेस्ट होगा, वो कैसे होगा, वो रिटर्न होगा, क्लियर। और उसका जो वेटेज होगा वो सत्तासी पॉइंट पाँच परसेंट होगा और उसके अलावा बारह पॉइंट पाँच परसेंट इंटरव्यू का वेटेज होगा। इससे पहले जो आपका एक पेपर होगा वो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। तो यहाँ पर टोटल देखो ये तीन फेज में होगी, मैं आपको बता दूं इसमें सारी चीज़ें मेंशन है, लेकिन मैं आपको प्रॉपरली एक नई वीडियो के साथ में आऊँगा और उसको समझाऊंगा मैं आपको यहाँ पर, ठीक है, उसके बारे में। जिसमें देखो मैं आपको पहले बार बताता हूँ, इसमें तीन आपके क्या होंगे, तीन टेस्ट होंगे। जिसमें एक तो होगा स्क्रीनिंग टेस्ट। स्क्रीनिंग टेस्ट जो होगा आपका वो हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें आपको केवल पच्चीस परसेंट मार्क्स लाना जरूरी है, ठीक है। पच्चीस परसेंट मार्क्स नहीं आते हैं तो आपका आगे चीज़ें नहीं बढ़ेगी, ठीक है। वो, वो और वो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, उसके मार्क्स आपके नहीं जुड़ेंगे। इसके बाद आता है पेपर टू। पेपर टू सब्जेक्टिव होता है, ठीक है, आपके सब्जेक्ट का होगा, उसमें आ, उसका जो वेटेज होता है वो 87.5% होगा, 87.5% उसका वेटेज रहेगा और वो टोटल सब्जेक्टिव होगा। क्लियर है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो 1/4 इसमें नेगेटिव मार्क, मार्किंग रहेगी, एक क्वेश्चन पर आपके 0.25 मार्क्स कटेंगे। क्लियर। इसके अलावा अगर अपन आगे बात करते हैं तो इसकी जो मेरिट बनेगी वो केवल और केवल सब्जेक्टिव टेस्ट जो होगा आपका सब्जेक्ट का, और साथ में इंटरव्यू जो होगा वो होगा 12.5% उसका वेटेज रहेगा। दोनों को मिलाकर उसकी क्या बनेगी, मेरिट बनेगी। तो एग्जाम पैटर्न को लेकर मैं एक बार प्रॉपर वीडियो लेकर आऊँगा दोस्तों, ठीक है। तो उस वीडियो में मैं आपको कंप्लीटली समझाऊंगा कि उसमें मैं केमिस्ट्री सब्जेक्ट को लेकर समझाऊंगा कि केमिस्ट्री सब्जेक्ट में आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है, उसका सिलेबस क्या है, ठीक है। और आपको जो तीन जो इसमें फेजेस हैं, स्क्रीनिंग टेस्ट, सब्जेक्टिव टेस्ट वो जो अपने सब्जेक्ट का होगा, और तीसरा इंटरव्यू, तो उसमें अपन किस किस तरीके से अपन आगे बढ़ेंगे और अपन को क्या स्ट्रेटजी रहेगी। तो स्ट्रेटजी को लेकर और सब्जेक्ट को लेकर और साथ में साथ जो उसके सिलेबस को लेकर मैं एक वीडियो और लेकर आऊँगा, ठीक है, केमिस्ट्री सब्जेक्ट को लेकर पर्टिकुलरली। तो अभी जो मैंने यहाँ पर ये वीडियो बनाई है वो वीडियो है कि इसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है। आप राजस्थान वाले हैं या फिर अदर स्टेट वाले हैं वो भी इसके लिए अप्लाई करें, ठीक है, क्योंकि इसमें जो ये वाली सीट है जनरल की सीट वो वन फोर्टी सीट है केमिस्ट्री के लिए भी, ठीक है। तो यहाँ पर ही वन फोर्टी सीट है तो वन फोर्टी सीट भी कम नहीं होती, काफ़ी अच्छा फिगर है ये भी, ठीक है। तो इसके लिए भी आप अप्लाई करो और जल्दी अप्लाई कर देना, क्योंकि इसमें ज़्यादा समय नहीं दिया है, क्योंकि राजस्थान जो में जो वैकेंसी निकलती है वो जनरली एक महीने तक उसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर केवल 21 दिन का समय दिया गया है, 25 जुलाई से लेकर 14 अगस्त तक। तो इसके लिए एज सुन एज पॉसिबल इसको आप क्या कर देना, अप्लाई कर देना इसमें। और ज़्यादा इतना टफ भी, टफ टास्क भी नहीं है। अब इसकी एलिजिबिलिटी को लेकर, एग्जाम पैटर्न को लेकर, पर्टिकुलर केमिस्ट्री को लेकर है ना, मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, वो आ जाएगी कल ही। और इसके साथ ही जो RPSC Assistant Professor की जो कट ऑफ है, ठीक है, मतलब आंसर की रिलीज होने के बाद क्या कट ऑफ रहेगी और उस कितना इंपैक्ट पड़ेगा, जो क्वेश्चन डिलीट हुए हैं और जो क्वेश्चन मतलब जिन पर आपने ऑब्जेक्शन लगाया है उन क्वेश्चंस को लेकर उसके बाद कट ऑफ पर कितना आ, मतलब वेरिएशन आएगा या नहीं आएगा, और आएगा तो किस तरीके से आएगा, उसको मैं प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद जल्दी ही उस पर वीडियो आ जाएगी, या तो वीडियो कल आएगी या परसों आ जाएगी। परसों तक आपको कट ऑफ पर बेस्ड पूरी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और इसके लिए अप्लाई जरूर करना। हरियाणा की जो पीजीटी लेक्चरर की वैकेंसी है और हरियाणा की जो असिस्टेंट प्रोफेसर वाली वैकेंसी है वो भी जल्दी ही आने वाली है। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि हरियाणा की जो वैकेंसी है एचपीएससी की वो जल्दी आने वाली है, इसी महीने में आ जाएगी। आप चाहे मेरी, मेरे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं, तो वो भी आप खुद ही देख लो कि 23 जुलाई को ये वैकेंसी भी आ गई है। इसी तरीके से नेक्स्ट मंथ तक आप ये मान के चलना कि एचपीएससी की असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी भी आ जाएगी, ठीक है। तो आप बिल्कुल प्रिपेयर रहें, भरमार वैकेंसी आ रही है, चाहे यूपी स्टेट में देख लो, चाहे आप यहाँ देख लो हरियाणा में, ठीक है, आप एमपी में भी देख लेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर जो राजस्थान है, राजस्थान में स्कूल लेक्चरर की वैकेंसी आ रही है, तो अभी यहाँ पर जिन लोगों के पास एमएससी है, नेट है और बीएड है, तो वो लोगों के लिए तो बहुत अच्छा सुनहरा मौका है। बस हरियाणा वाले इसमें केस में क्या है, यहाँ पर आपको एच टेट चाहिए रहेगा, जिनके पास हरियाणा का टेट का क्लियर है वही इसके लिए एलिजिबल है। थोड़ा सा यहाँ पर ये दिक्कत है, जिनके पास एच टेट है वो इसके लिए क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसके इस पर एक और वीडियो बना दूंगा प्रॉपरली, अभी आप इसमें देख लेना और इसके जो इंस्ट्रक्शन है उनको प्रॉपरली ध्यान से पढ़ लेना। इसमें सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि कौन कौन एलिजिबल है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर कोई बहुत, बहुत बड़ा टास्क नहीं है ये।
और R mainly RPSC school lecturer के लिए तो अपन को अप्लाई करना ही है। असिस्टेंट प्रोफेसर की पे जो कट ऑफ पर है उस पर वीडियो बना दूंगा और इसके लिए जरूर आप अप्लाई कर रहे हैं इसको, ठीक है। इसका एग्जाम कब होगा उस पर अपन बाद में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, अभी मैंने आपको अपडेट किया केवल। और भी कोई अगर अपडेट आती है हरियाणा HPSC को लेकर या फिर कोई स्कूल लेक्चरर पीजीटी केमिस्ट्री हुई या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर, तो मैं आपको जल्दी अपडेट कर दूंगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much दोस्तों।